यह देखे फ्रेंड्स, आज हमने प्याज के लच्छेदार पकोड़re बना हैं, बनाने में बहुत आसान और खाने में बहुत टेस्टी होते हैं, बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारे पकोड़े बने हुए हैं, एक्दम क्रिस्पी और कृच्शी बनकर तयार हुए है, इन पकोडों को बनाना जितना आसान होता है या खाने में उतने ही टेस्टी भी होते हैं पकोडों को हम breakfast में या tea time snacks के साथ enjoy कर सकते हैं मैंने इन पकोडों को tomato ketchup और चाइक के साथ serve किया है आप अपनी choice का according से serve कर सकते हैं तो चलिए हम प्याज के पकोडे को बनाना शुरू करते हैं हाई everyone मैं हूँ शालीनी वो कवित शालीनी में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम प्याज के पकोडे बनाएगे प्याज के पकोडे बनाने के लिए मैंने 5 बड़े साइज के प्याज लिये थे उसे हमने अच्छे से वाश करके इस तरह लच्छों में कट कर लिया है ऐसे लंबा लंबे आकार में हमने काट लिया है अब हम इस प्याज के पकोडों को बनाने के लिए इसमें हम सबसे पहले नमक को एड़ कर देते हैं ताकि नमक से जो भी इसमें प्याज में एश्ट्रा मॉइस्चर होएगा, वो सब रिलीज हो जाएगा, हाफ टेबल इस्पुन से थोड़ा ज्यादा नमक हमने एड़ कर दिया है, पिंच ओफ हींग एड़ कर देते हैं, वन फॉर्थ टीजपुन से थोड़ा कम हल्दी एड़ करेगे, हाफ टेबल इस्पुन रेड चिली पाउडर एड़ करेगे, आप इसमें रेड चिली फ्लेक्स भी एड़ कर सकते हैं, वन टेबल इस्पुन मैंने अजवाइन लिये, अजवाइन का हम हाथों की हैल्प से क्रश करते हुए एड़ करेगे, अजवाइन का फ्लेबर इसमें बहुत अच्छा आता है, अगर आप अजवाइन का फ्लेबर नहीं लाइक करते हैं, तो आप इसमें जीरा भी एड़ कर सकते हैं, दो अरी मिल्च में इने चॉप करके ले लिये, उसे एड़ कर देते हैं, अब इन सारी सामगरी को हम हमारा हैंड की हैल्प से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, इसमें प्याज में जो मॉश्चर निकलेगा, उसी मॉश्चर से हमें इसका डोव प्रिपेर करना हैं, बहुत अच्छे हैं, बहुत क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तयार होगें, प्याज के पकोड़े को एस्ट्रा क्रिस्पीनेस देने के लिए हम इसमें 2-2-3 टेबल इस्पून राइस फ्लॉर एड़ करेंगे, राइस फ्लॉर एड़ करना पूरी तरह से आप्शनल है, लेकिन एड़ करते हैं तो प्याज के पकोड़े उपर क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट बनकर तयार होगे, मैंने 1-4, 1-5 कप से थोड़ा जादा और 1 कप से थोड़ा कम बैसन लिया है, उसमें से मैं 2 टेबल इस्पून बैसन अभी एड़ कर दूगे, ध्यान गो है, हमें बैसन थोड़ा थोड़ा करके एड़ करना है, जितना मौश्चर हमारे प्याज चिक में होगा, उसी में हमें इसे मिक्स करना है, हमें अलग से पानी डालने की जरुवत नहीं पड़े, अगर आपको थोड़ा आपका मिक्शर टाइट लगता है, तो आप 1 टेबल इस्पून ये 2 टेबल इस्पून पानी एड़ भी कर सकते हैं, मैं इसे अपनी हैंड की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ, अब हमारा डोव बनकर तयार है, इसमें मैंने 2 टेबल इस्पून बेसन और बाद में एड़ किया था, वन कप में से हमारे पास 3 टेबल इस्पून जितना बेसन अभी भी बचा हुआ है, लेकिन अब मुझे इसकी जरुवत नहीं है, हमारा डोव एकदम अच्छे से प्रिपेर हो गया है, मैंने mix तयार किया इथे, इधर मैंने oil गरम होने Christianity एक लिए लाखा था, इसमें 2 टेबल इस्पून oil इस बेटर में mix कर देती हूई, गरम ओईल है एकदम इसमें मैंने mix कर दिया है, अब हम इसे अच्छे से mix कर लेते हैं और पकोड़े को बनाना शुरू करते हैं, कोईल को हाई फ्लेम पे गरम करेंगे कोईल अच्छे से गरम हो गया है तो हमारे हैंड की हेल्प से अन इकोल साइज में पकोड़े इसमें डालते जाएगे हमें इसे राउंड शेप देने की कोई जरुवत नहीं है क्योंकि प्याज हमने लच्छों में काटा है तो अन इकोल स्पैस्ट अच्छ लएगे पकोड़े देखेए एक बार में पकोड़े में इस तरह से प्याज की प्याज की शर्प बनाकर ट्राय किजिए बहुत ही अच्छे बनते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं एकदम ख्रिस्पी बनकर तयार होगे और बिल्कुल मार्केट इस्टाइर हमारे पकोड़े बनेगे अब हम पकोड़ों को फ्राय होने देते हैं उसके बाद इसे टर्ण करेगे अभी हम पकड़े को छूएगे नहीं जब तक गी उपर से हमें हलके से ड्राय नहीं दिखें अब हमें यह उपर से ड्राय दिख रहे हैं तो हम इसे डर्ण कर देते हैं अच्छा सा golden color आने तक और पकोड़े में अच्छी सी crispiness आने तक हम इसे fry करेंगे इस तरह से चलाते रहेंगे फ्लेम को में पूरी प्रोसेस में हाई रखोगी लो फ्लेम या मेडियम फ्लेम पे पकोड़े oil एबसर्ब कर लेते हैं अच्छा टेस्ट नहीं देते हैं हाई फ्लेम पे रखे और continuously इसे घ्यान रखते रहें चारो तरफ से इसे घिलाते रहें अब हमारे पकोड़े पे अच्छा सा golden color आ गया है सारी तरफ से एक जैसे fry हो गए हो और अच्छी क्रिस्पी भी हो गए तो हम इन पकोडों को निकार लेते हैं और सेंज प्रोसेस से सेडेड्स को fry कर लेगे देखिए कि इतने अच्छे बत्शी रिख हमारे बने हैं यह देखिए, कि इतने क्रिंची और क्रिस्पी हमारे पकोडे बने हैं, आप आवस सुन पा रहे होगे, हमारे सारे पकोडे बनकर तैयार है, अब हम पकोडे को प्रजेंट कर लेते हैं यह देखिए हमारे सारे प्याच के पकोड़े बनकर तयार है यह देखिए इतने अच्छे हमारे पकोड़े बने हैं एकदम क्रिस्पी और कंची पकोड़े हमारे बने हैं के प्याइज प्रभापोड़ के एक लईयर अछे नहों जो थे की वैस्ताइब चुल करक्स को Beach लगो के चाये साथ सर्व का मासराने वर भेण और ब्राइख की तर्भापोडने विश्तीम बना हो पिलिक का मैं तयbbe में गम देञा इस फ्लोरेट क्या था उससे एस्ट्रा क्रिस्पी भी हो गए है तो फ्रेंड्स आज आपको हमारे आज की प्याज के पकोड़े की रेसिपी ट्राइ करने के बाद पसंद आती है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले थैंक् लुटेंगा है maintenance बाद दहे हो न एक्या नि एल्च है प्लाइब की आपका का दोग्या एला न दो में हो गय। आतरे है के जह एपके लाए़ ने पहूटेंगा है में रहा है भादेब न लुटेंगा है न लुटेंगा है